हाय, मैं हूं Harsh Nagar और जैसा कि इस वीडियो का टाइटल है कि इंडिया में एक्टर कैसे बने, और इंडिया से मेरा मतलब है Bollywood ज़्यादा, साउथ की भी फिल्म इंडस्ट्रीज़ हैं, तेलुगु, कन्नड़ा, क्योंकि मैं वहाँ का हूँ नहीं इसलिए मैं वहाँ की बात करूँगा नहीं। तो आ, मुझे कई बार ये सवाल आता है, चाहे वो इंस्टाग्राम पे हो या फेसबुक पे हो, मतलब सौ से भी कई बार ये मुझसे पूछा गया है कि भैया ये बताओ कि जो है एक्टर कैसे बने, या फिर जो है फिल्मों में कैसे काम करें, या वेब सीरीज़ में कैसे काम करें, या सीरियल में कैसे काम करें। um, तो मैंने सोचा कि you know एक वीडियो बनाते हैं जहाँ पे मैं लंबी डिटेल में ये बात बता पाऊँ और फिर जो है एक एक करके मुझे सब कुछ सवालों का जवाब न देना पड़े। आ, अगर एक एक लाइन में बोलेंगे तो इसका कोई एक लाइन में आंसर है नहीं। आ, सबसे पहले तो हमें समझना ही पड़ेगा कि लोगों को एक्टर बनना क्यों पसंद है, क्यों ऐसा है कि लोग जो है एक्टर बनना चाहते हैं। तो उसकी सबसे बड़ी बात तो यह है कि कई लोगों को एक्टिंग से ज़्यादा जो फेम है, जो शोहरत है, वो अच्छी लगती है। You know और ऐसा अभी से नहीं है। um, जब एक्चुअली में फिल्म इंडस्ट्री शुरू हुई, जब स्टार्स बनने शुरू हुए, you know जब ब्लैक एंड वाइट फिल्में आती थी, चाहे वो दिलीप कुमार हों, चाहे वो राज कपूर हों, you know चाहे वो देवानंद हों, तब तीन ही होते थे, तीन एक्टर्स होते थे और उन्हीं के बारे में जो है उन्हीं के आप गाने देखते थे, उन्हीं की फिल्में देखते थे, वो अपनी फिल्में बनाते भी थे, प्रोड्यूस भी करते थे, राज कपूर ऑफ कोर्स डायरेक्ट भी करते थे। और लोगों के लिए स्टार जो है वो था जो बड़े पर्दे पे आता है, वो होता है स्टार। उसके बाद of course you know colour हो गई फिल्में, फिर तीन से ज़्यादा हीरो बनने लगे, मतलब पाँच छः सात आठ दस, यहाँ तक कि नाइन्टीज़ तक तो ऐसा था कि यंगस्टर्स में ही दो तीन होते थे और अदरवाइज स्टार्स मतलब ऋषि कपूर भी साथ में थे, उसमें शाहरुख खान भी साथ में थे, you know उस समय सलमान खान भी थे और आमिर खान भी थे, तो करीब आठ दस लोग एक्टर्स रहने लगे। अभी तक भी वही हाल है। अगर आप हिट एक्टर्स की बात करेंगे तो दस एक्टर होते हैं। तो अगर आप मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि कैसे जो है एक्टर, और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप पूछ रहे हैं कि एक्टर कैसे बना जाए तो आप स्टार की बात कर रहे हैं। दस लोग अगर पूरी इंडिया में से या एटलीस्ट नॉर्थ इंडिया या मेजर स्टेट्स में से, साउथ की तो चार या पाँच ही स्टेट हैं, तो अगर आप उनको हटा दें तो बेसिकली आप मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि करीब you know अस्सी नब्बे करोड़ अगर साउथ के पॉपुलेशन हटा दें में से कैसे दस लोग बना जाए। तो ऑफ कोर्स ये तो कोई भी मतलब मैथमेटिशियन भी आपको कैलकुलेशन नहीं बता सकता कि आपका चांस जो है वो एक परसेंट एक परसेंट भी नहीं होगा। बट अगर हम बात करें कि आ, सच में अगर आपको एक्टर बनना है सिर्फ एक्टर बनना है स्टार नहीं बनना है तो आ, तो आप क्या कर सकते हैं? I think ये सबको पता है और मैं भी ये कहता हूँ कि नंबर वन तरीका एक अच्छे एक्टर बनने का अगर आपको प्रैक्टिस करनी है रिहर्सल करनी है तो वो थिएटर ही है। क्योंकि थिएटर जो है उसमें आप फ्री में कर सकते हैं। तो आपको प्ले करने के लिए थिएटर करने के लिए एक्टिंग करने के लिए पैसे नहीं लगेंगे। अगर आप फिल्म बनाएंगे तो आपको लाइटिंग करनी पड़ेगी कैमरा लेना पड़ेगा साउंड रिकॉर्ड करनी पड़ेगी दस चीज़ें करनी पड़ेंगी अगर आप शॉर्ट फिल्म भी बनाते हैं तो। तो अगर आप प्रैक्टिस की बात कर रहे हैं लोग कहते हैं कि यार मुझे मैसेज आता है कि मुझे यार बहुत बड़ा शौक़ है। अब वो बहुत बड़ा शौक़ क्या है? क्या आप ये चाहते हैं कि सब लोग आपको देखें कि आप जो हैं you know ads करें आप जो हैं होर्डिंग पे छपें आप न्यूज़पेपर में छपें आपको सब जाने आपके पीछे जो है लड़कियों की लाइन लगी हो या रिवर्स you know कि अगर आप लड़की हैं तो आपको अटेंशन इतनी हो सब आपको स्टार समझें लोगों से एक स्तर ऊपर समझें आप कभी लाइन में ना खड़े हों ये सारी बातें या नंबर वन गाड़ी जो है वो आपकी हो और लोगों को इन सारी चीज़ों से ज़्यादा you know प्यार होता है कि ये सारी चीज़ें चाहिए। अब तो मैंने सोचा एक रियलिस्टिक जवाब जो कई लोग हैं जो you know सोलह साल के हैं अठारह साल के हैं बीस साल के हैं वो मुझसे ये सवाल पूछते हैं। तो एटलीस्ट एक अगर रियल आपको आंसर दिया जाए कि आपका चांस क्या है परसेंटेज क्योंकि आप कोई भी अगर एग्ज़ाम देते हैं चाहे वो आईएएस हो चाहे वो you know doctor बनने के लिए हो या फिर इंजीनियरिंग के लिए हो आईआईटी में जाने के लिए हो तो वहाँ पे एक परसेंटेज रहती है कि इतने परसेंट लोग पास होते हैं। अब अगर उस परसेंटेज की बात करें तो राम कपूर एक एक्टर हैं जो बड़े अच्छे लगते हैं और you know कसम से बहुत सारे हिट टीवी शोज़ में हैं अभी तक आ, काम कर रहे हैं फिल्में भी उन्होंने की हैं कुछ। और आ, उनका कहना ये है मतलब मैं लोगों को बता दूं he is one of the highest paid TV actors. TV industry में एक्टर जितना पैसा लेते हैं वो ऑलमोस्ट उनके टॉप में है मतलब इन that sense वो अक्षय कुमार है ऑफ टीवी क्योंकि वो सबसे ज़्यादा पैसे लेते हैं। तो आ, कहने का मतलब ये है उनका ये अनुमान है कि दो परसेंट सौ में से दो परसेंट एक्टर्स होते हैं जिनके पास हमेशा काम होता है या फिर ओवरऑल जिनको आप सक्सेसफुल कह सकते हैं। आप कह सकते हैं कि दस में से आठ साल जो है उनको पता था वो क्या कर रहे हैं और वो you know अच्छे खासे जो है उनको रोल्स मिले, उन्होंने काम किया ठीक ठाक पैसा कमाया, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आगे क्या होगा। अब अगर आप सोच रहे हैं कि दो परसेंट आउट ऑफ हंड्रेड, तो मैं आपको बता दूं ये लॉटरी जैसा है। कई लोग जो हैं वो बोलते हैं मेरा बहुत बड़ा शौक है ये, तो ठीक है, खैर आपकी ज़िंदगी है, फैसला आपका ही है, बट मेरा कहने का ये मतलब है कि अगर दो परसेंट चांस है आपका तो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि दो परसेंट चांस है। और अगर आप बाकी 98 परसेंट में आते हैं जो एक्टर बनना चाहते हैं पर नहीं बनेंगे, या तो नहीं हिट होंगे या फिर आगे नहीं चलेंगे, या एक काम के बाद दूसरा नहीं मिलेगा, एक टीवी शो के बाद दूसरा नहीं मिलेगा, दो फिल्मों के बाद तीसरी नहीं मिलेगी, या फिर एड्स में भी मतलब दो के बाद नहीं मिलेगी, या फिर स्टार्ट ही नहीं होगी, ज़ीरो ही हो जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए कि आप कितना बड़ा रिस्क ले रहे हैं। एक दूसरी बात यह है कि आ, क्या कोई सेफ तरीका है इसको करने का? हाँ बिल्कुल है। अब आप कैसे किसी भी कोई भी आप डेंजरस काम करते हैं तो उसके साथ सेफ्टी रखते हैं, राइट? आप बंजी जंपिंग करते हैं तो एक जैकेट होती है, रस्सी आपको ऊपर बांधे हुए होती है, वो आपकी सेफ्टी होती है। आप जो है you know गर्म बर्तन उठाते हैं तो आप चमचे से उठाते हैं, ऐसे नहीं कि डायरेक्टली उठा लें। तो सेफ्टी इसमें यही है दैट आपको प्रिपेयर यही करके चलना पड़ेगा कि आपका नंबर उन दो परसेंट में नहीं आएगा, और अगर आपका नंबर उन दो परसेंट में नहीं आएगा तो आप क्या करेंगे? कहने का मतलब है कि आपके पास एक बैकअप प्लान होना चाहिए। आप ये समझ के चलिए कि आपको कहीं जाना है और आपके पास सिर्फ एक गाड़ी है, पर मैं ये कह रहा हूँ कि इस गाड़ी का फेल होने का चांस 98 परसेंट है, मतलब 100 में से दो बार ही आप सक्सेसफुल होंगे, बाकी 98 परसेंट टाइम्स आप फेल होंगे। तो आपके पास कोई दूसरी गाड़ी, कोई दूसरा स्कूटर, कोई दूसरी साइकिल होनी चाहिए जो आपको लाइफ में हेल्प करे। वरना होगा ये कि आप बहुत पैशन से एक्टर बनने की कोशिश तो करेंगे, बॉम्बे आ जाएंगे, ट्राई करेंगे, पर क्योंकि परसेंटेज इतनी कम है, जब आप फेल होंगे तो आप आपको जो है एक लूज़र की ज़िंदगी शायद अच्छी ना लगे। और शायद यही रीज़न है कि आप हर महीने देखेंगे तो एक ना एक, हर साल हर महीने एक ना एक एक्टर मॉडल सुसाइड करता है। अगर आप मेरी बात पे विश्वास नहीं करें तो आप गूगल कर लीजिए, आप लिखिए मुंबई मॉडल या एक्टर सुसाइड, आपको लाइन आ जाएगी पूरी कि TV Actor है, फिल्म एक्ट्रेस है, कितने लोग हैं। मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। अभी कुछ टाइम पहले एक आर्टिकल निकला था जिसमें एक एक्टर दिखाया गया था जो कि लीड रोल नहीं था उनका, हीरो नहीं थे वो, पर अनुराग कश्यप की दो फिल्मों में उन्होंने काम किया था, गुलाल और एक और मैं भूल रहा हूँ भी। पर उस इंसान ने, उस एक्टर ने डिसाइड किया कि भाई एक्टिंग में जो है पैसे नहीं मिल रहे हैं, काम नहीं मिल रहा है, महीनों से नहीं मिल रहा है, साल हो गया है। और उससे पहले भी जब मैं ट्राई कर रहा था तो उनका कहना था कि उन्हें पैसे इतने नहीं थे कि वो ठीक से खा भी पाए।
तो उन्होंने डिसाइड किया कि वो अब जो है सिक्योरिटी गार्ड की जो नौकरी होती है वो उन्होंने चूज़ की आफ्टर एक्टिंग। अनुराग कश्यप की फिल्मों में एक्टिंग के बाद उन्होंने वो चूज़ किया। ये जो है you know Bombay के कई पेपर्स ने कवर किया, आप गूगल करना चाहें तो गूगल कर सकते हैं। Actor you know who became security guard. अब मेरा कहने का मतलब ये है कि अब एक तो हो गई कि दो परसेंट वाली बात कि आप अगर एक्टर बनने आ रहे हैं, फ़र्क नहीं पड़ता आप कहीं से भी हों, कोई भी स्टेट हो, आप कैसे, आप लड़के हैं लड़की हैं, दो परसेंट, दो परसेंट चांस है आपका सौ में से। तो अगर दो परसेंट आपका चांस है तो आपके पास एक बैकअप प्लान होना चाहिए। अब बैकअप प्लान क्या होता है? बैकअप प्लान वो है जब सपोज कुछ सालों बाद अगर आप एज एन एक्टर फेल हो जाते हैं तो आप कोई और काम जाके कर सकें जहाँ से आप ऑफकोर्स पैसा कमाएं। आप ऑफकोर्स उस काम में क्या होता है, लाइफ में आप पूरी ज़िंदगी खाली भी नहीं बैठ सकते, तो एटलीस्ट you know आपको ऐसा लगेगा कि आप ज़िंदगी में कुछ कर रहे हैं जिससे आप पैसा भी कमा सकते हैं। बाद में अगर आप चाहें कि एक्टिंग नहीं करनी है तो आप जाके कुछ और काम कर पाएँ। अब आ, कई लोग पूछते हैं कि नहीं नहीं मेरा तो बहुत शौक है, मुझे तो आना ही है बॉम्बे, तो क्या है? तो उसके लिए मैं आपको बेसिक कैलकुलेशन बताता हूँ। बॉम्बे जो है वो इंडिया के सबसे महंगे शहरों में आता है, बल्कि सबसे महंगा शहर है। अगर आप रियल एस्टेट की बात करेंगे तो सबसे महंगा शहर है बॉम्बे। अगर आपको यहाँ एक कमरे में भी रहना है तो उसके लिए आपको रेंट जो है वो पंद्रह से अठारह हज़ार आपको रेंट देना पड़ेगा। और अगर मैं ये कहता हूँ कि आप आपके बिल्कुल कोई शौक़ नहीं है, आप दारू नहीं पीते, आप बाहर का नहीं खाते, आप कुछ नहीं करते, तो भी कुछ ना कुछ करके आपके महीने में मतलब अठारह हज़ार रेंट दे देंगे तो आप दस बारह हज़ार मतलब खाएंगे, फ़ोन का बिल, वाईफाई ये सब करेंगे तो आपके तीस हज़ार रुपये लग जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर आपको ट्राई करना है एक्टिंग तो ये कैलकुलेशन ज़रूर समझ लीजिए। थर्टी थाउजेंड एक महीने और बारह महीने का हुआ तीन लाख साठ हज़ार। और अगर आप दो साल ट्राई करते हैं तो ये हुआ सात लाख बीस हज़ार। ऑफकोर्स आप इसमें दो चार बार घर आएंगे जाएंगे भी तो आप साढ़े सात लाख पकड़ लीजिए। कहने का मतलब ये है कि दो चार महीने में कोई एक्टर नहीं बन सकता। दो चार महीने में लोग जो है आपको जान भी नहीं पाएंगे, दो चार महीने में आप आ, खुल भी नहीं पाएंगे एक्टिंग करने में। ज़रूरी नहीं है कि आप पहले ऑडिशन में जाएं और लोग बोले वाह क्या आपने किया है, कमाल ही कर दिया है। हो सकता है कोई पर्टिकुलर इमोशन हो जिस जो आपको बहुत अच्छा आता हो। जैसे कुछ लोग मुझे कहते हैं कि यार मुझे एक्टर बनना है, मैं यूँ रो देता हूँ। तो आप पर्सनली अकेले में रो देते हैं वो अलग बात है, पर जब सौ लोग होंगे आपके सामने जब आप शूट करेंगे तब रोना बहुत अलग बात है। आप अपनी लैंग्वेज में कुछ भी बोलते हुए अपनी ज़िंदगी के लिए रो सकते हैं, वो अलग बात है। पर जब आप कोई और कैरेक्टर बनेंगे, ऑफकोर्स सीन में तो आप आपका अपनी लाइफ के ऊपर बायोग्राफी तो होगी नहीं, तो जब आप सीन करेंगे और आप कोई और कैरेक्टर बनेंगे और आप उसकी लाइनें कहेंगे, वो बातें जो आपकी एक्चुअली पर्सनली नहीं है, हो सकता है आपको भूख लग रही हो, आपको किसी ने धोखा दिया हो, बात वो नहीं है, यहाँ बात कुछ और होगी। तो वो कहना और थोड़ा टफ है। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपको एक्टिंग ट्राई करनी है तो आपको एटलीस्ट दो साल ट्राई करना पड़ेगा। दो साल, क्योंकि कई बार क्या होता है, आप आए, आपने एक रोल किया, अब वो फिल्म जो है एडिटिंग होगी, सपोज़ शूटिंग हुई मार्च में, पिक्चर रिलीज़ होगी दिसंबर में, तो ऐसे ही आपके you know आठ नौ महीने चले गए। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपको एक्टर बनना है तो आपको आना पड़ेगा बॉम्बे एक। अगर आपको प्रॉपर एक्टर बनना है, मतलब अगर आपको लीड रोल करना है, अगर आप चाहते हैं कि मेन आप हों, जैसे you know Shahrukh Khan अपनी फिल्मों में मेन हीरो होते हैं, राइट। जैसे अगर आप टीवी की बात करेंगे तो मैं स्टार भारत पे शो करता हूँ kartikpurnima, उसमें कार्तिक का रोल मैं अदा करता हूँ, तो वो मेन रोल है। तो अगर आपको एक्चुअली में एक्टर बनना है, मतलब आपको विलन भी अगर बनना है, आपको जो है you know proper अगर विलन बनना है, पूरी फिल्म में आप हो और आप आप इम्पोर्टेंट हो, तो एटलीस्ट आपको दो साल लगेंगे। कहने का मतलब यह है कि आपको साढ़े सात लाख रुपए चाहिए बॉम्बे में सिर्फ रहने के लिए, सिर्फ यहाँ पे रहने के लिए। तो एक आपको ये समझना पड़ेगा कि आप रिस्क ले रहे हैं जहाँ पे आ, आपका सक्सेस रेट है दो परसेंट। दूसरी चीज़, आपको साढ़े सात लाख रुपए चाहिए दो साल यहाँ पे रहने के लिए। तीसरी चीज़ ये है कि क्या गारंटी है? कोई गारंटी नहीं है। एब्सोल्युटली, जैसे कि लॉटरी होती है वैसी लॉटरी है। हाँ, आप जितनी मेहनत करेंगे उतना आपका परसेंटेज, कुछ परसेंटेज चांस इंप्रूव होगा। जैसे अगर आप सपोज़ मेहनत नहीं करेंगे तो शायद आपका एक परसेंट चांस हो, मेहनत करेंगे तो दो परसेंट चांस हो। अम, फिर और कुछ लोग हैं जो मुझे बोलते हैं कि अरे वहाँ पे तो जो है you know stars के बच्चों को ही चांस मिलता है। वो सही बात है, स्टार्टिंग में क्योंकि वो लोगों को जानते हैं, तो वो you know अगर उनके फादर डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, एक्टर हैं, तो वो सबको जानते हैं। वो एक पार्टी में किसी डायरेक्टर से मिलेंगे और डायरेक्टर को अगर वैसे ही टाइप का एक कहानी है, वैसा ही उनको किरदार चाहिए, लुक चाहिए कि भाई मुझे you know लंबा लड़का चाहिए, बॉडी वाला चाहिए, या कुछ अलग भी बात हो सकती है कि बहुत इनोसेंट चाहिए, बहुत सॉफ्ट फेस चाहिए। तो ऑफ कोर्स पहले तो वो उन्हीं के बारे में सोचेंगे ना जो अपने आसपास होंगे। आपको भी अगर कोई you know कोई चीज़ ख़रीदनी हो तो आप क्या करेंगे, आप अपने आसपास ही पता करेंगे कि कहाँ से वो मिल सकते हैं, आप अपने आसपास ही ट्राई करेंगे। तो सेम चीज़ है, ऑफकोर्स कंपटीशन होगा, उसकी कोई बात नहीं है। फिर लोग कहते हैं कि आपको ये देखना पड़ेगा आपको एक्चुअली में शौक़ किसका है। क्या अगर आपको शौक़ इसी बात का है कि लोग आपको देखें या फिर आप, आप कहीं जाओ तो आपको अच्छे से ट्रीट करें, जैसे कि मैंने कहा कि आपकी फ़ैन फॉलोइंग हो या फिर आपको लोग you know लड़कियाँ आपकी फ़ैन हो या लड़के आपके फ़ैन हों, अगर वो सारी बातें हैं तो उसके लिए एक्टर बनना ज़रूरी नहीं है, एटलीस्ट अब तो नहीं है। वो ब्लैक एंड वाइट ज़माना जा चुका है। अब आप अपने शहर में ऐसे कई यूट्यूबर्स हैं जो you know comedy बनाते हैं। अगर सपोज़ ऐसा है कि आपका शौक़ है कि भाई एक्टिंग करनी ही करनी है, मैं जो है अपने माँ बाप के सामने भी करता हूँ, दोस्तों के सामने भी करता हूँ, इनको हंसाता हूँ, उनको हंसाता हूँ, तो एक बात तो यह है कि अपने लोगों को हंसाना थोड़ा ईजी होता है। क्यों? क्योंकि वो आपको जानते हैं, you know आप आप गिरेंगे तो भी शायद वो हंसेंगे क्योंकि उनको पता है कि आप you know कितनी बार आपको लगती है आप गिरते हैं। औरों को, अनजान लोगों को हंसाना मुश्किल है, अनजान लोगों को कुछ भी फील कराना मुश्किल है। um, तो मेरा कहने का मतलब यह है कि हो सकता है आप अपनी गली में सबसे अच्छे दिखते हो, हो सकता है आप अपनी कॉलोनी में you know आपकी सबसे अच्छी बॉडी हो, हो सकता है कि आप uh, uh, सबसे अच्छा कॉमेडी करते हो अपने पूरे एरिया में, you know कोई कंपटीशन हो या रामलीला हो, बट उसका मतलब ये नहीं है कि आप ऑल इंडिया लेवल पे आके यहाँ आप आएंगे तो लोग आपको जो है सर पे बैठा लेंगे। ऐसा ऐसा अगर आप सोचते हैं तो आप आएंगे तो आपको दुख होगा कि ऐसा कुछ नहीं है। जो बेस्ट हैं वही यहाँ आते हैं। ऑफकोर्स कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बेस्ट नहीं हैं, बट कहने का मतलब ये है अगर कि आप अपने गली में बहुत अच्छा क्रिकेट खेलते हो, ज़रूरी नहीं है कि इंडियन टीम आपका इंतज़ार कर रही है। आ, अब कई लोग हैं जो you know या तो उनको आपको कुछ बेचना है या तो उनको जो है आपको बेचना है कि भाई मेरा ये कोर्स कर लो एक्टिंग का, तो मुझे आपको ना तो कोई कोर्स बेचना है ना कोई सेमिनार बेचना है। मैं ये वीडियो सिर्फ इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था, और जैसे कि मैंने पहले कहा कि एक एक को अगर मैं you know personally message करके भी बताता तो शायद वो लोग समझ नहीं पाते इतनी लंबी बात। तो सक्सेस रेट दो परसेंट, नाइन्टी एट परसेंट क्या होगा कि आप आएंगे, आप जैसा काम करना चाहते हैं आपको नहीं मिलेगा। बहुत सारे एक्टर्स होते हैं जिनको एक भी रोल नहीं मिलता, वो दस दस साल वेट करके वापस जाते हैं। अब दस साल लाइफ के वेस्ट कर देना बहुत बड़ी चीज़ होती है, मतलब बहुत बड़ी, मतलब ये ऐसा है कि आपने सपोज़ you know तीन बार ग्रेजुएशन करके उसको ज़ीरो करना इतनी बड़ी चीज़ है। और स्पेशली अगर आप आएंगे तो मतलब ट्वेंटी टू थर्टी इतनी बड़ी एज होती है कि आप अगर तीस साल में ऐसा होगा कि आप खड़े हैं और आपने कुछ नहीं किया और आपको थर्टी इयर्स में दूसरी कोई प्रोफेशन स्टार्ट करना पड़ेगा तो बहुत टफ होगा। इसलिए मैं आपसे पहले ही कह रहा हूँ कि कोई प्लान होना चाहिए। अब प्लान क्या हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने लॉ किया था एक्टिंग करते करते यहाँ बॉम्बे में, क्योंकि एक ऑप्शन होना चाहिए कि अगर एक्टिंग नहीं हुई तो आप दूसरा क्या करेंगे। एक कई ऐसे एक्टर्स हैं जिनको काम नहीं मिला और उन्होंने फिर दूसरे प्रोफेशंस बॉम्बे में ही स्टार्ट कर दिए। मतलब मैं जानता हूँ ऐसे लोग जो you know फैशन स्टाइलिस्ट बन गए। मैं जानता हूँ ऐसे लोगों को जो जो है प्रोड्यूसर बन गए, डायरेक्टर बन गए, राइटर बन गए। ऐसे कई लोग हैं जो टिकटॉक पे बन गए, you know काफ़ी सक्सेसफुल हैं टिकटॉक पे। ऐसे कई लोग हैं जो you know dancer बन गए, कोरियोग्राफर बन गए। तो कहने का मतलब यह है कि प्लान बी जो है आपका, वो या तो आपकी डेफिनेटली पढ़ाई हो सकती है, पर ऐसी पढ़ाई जिसमें अगर आप वापस जाएं तो आपको काम मिले। ऐसा ना हो कि आप वापस जाके पंद्रह हज़ार की नौकरी करें और आपका दिन ना लगे और आपको लगे कि यार लाइफ तो बर्बाद हो गई। दूसरी चीज़ ये है कि ऑफकोर्स अब जो मैंने आपसे बात कही कि अगर आप कोई रिस्क ले रहे हैं, अगर आप ये समझिए लॉटरी खेल रहे हैं साढ़े सात लाख रुपए की, मतलब इतने में एक अच्छी खासी गाड़ी आ जाती है, बट सिर्फ वही नहीं जाता, आपका टाइम भी जाता है। तो अगर आप दो साल अपनी लाइफ के साथ एक चांस लेना चाहते हैं, एक लॉटरी खेलना चाहते हैं, आपको एक्टिंग इतनी पसंद है और एक्टिंग पसंद है, एक्टिंग करना, ये नहीं कि आपको शोहरत पसंद है, राइट? क्योंकि आपको शोहरत पसंद है इसलिए कोई आपको ले नहीं लेगा। कोई कोई भी चीज़ करोड़ों की बनती है, चाहे वो सीरियल हो, चाहे वो फिल्म हो, चाहे वो वेब सीरीज़ हो। अब वो लोग आपके ऊपर you know करोड़ों रुपए इसलिए तो नहीं डाल देंगे कि आपको शौक़ है। और अगर आपको एक्चुअली में शौक़ है तो आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने जैसे तीन चार लोग ढूंढिए, अपना थिएटर ग्रुप बनाइए, छोटे शहरों में जो है देखिए कहाँ कोई स्कूल कॉलेज, कहाँ एक ऑडिटोरियम मिल सकता है सैटरडे संडे, वहाँ पे प्ले रखिए, फेसबुक पे जो है एडवर्टाइज़ करिए, कुछ लोगों को बुलाइए, सौ रुपये जैसे टिकट रखिए कि लोग आएँ देखें। उससे आपका एक्सपीरियंस भी होगा, आपको समझ में भी आएगा। जो एक्टिंग की ट्रेनिंग आप बॉम्बे आके करने वाले थे आपकी वहीं हो जाएगी, और एटलीस्ट आपको पता चलेगा आप कितने अच्छे हैं, कितने बुरे हैं, लोगों का क्या रिएक्शन है। और दूसरी चीज़ आप ये कर सकते हैं कि अगर आपको सच में लगता है कि आप कुछ अलग हैं, एब्सोल्युटली अलग हैं, इन the sense that आप, आपका वज़न है 120 किलो और आप मतलब बहुत मसल है आपकी, मतलब आप खड़े होते हैं तो लोग आपको बोलते हैं यार तो, तो लगता है विलन। तो सिंपल सी बात है, जो बहुत सारे उस उसके लिए पहले बॉम्बे आना ज़रूरी नहीं है। अगर आप ऑलरेडी ऐसे दिखते हैं, और कहने का मेरा मतलब यह है कि अगर आप 120 किलो के होंगे तो मोस्टली आप अलग दिखते हैं। सपोज़ आप सात फुट के हैं या फिर आप you know चार फुट के हैं, या आपकी आवाज़ बहुत पतली है या आप गाते बहुत अच्छा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। आज के ज़माने में सिर्फ आपको अपनी एक वीडियो बनानी है। अगर आप लंबे चौड़े वो हैं तो सिर्फ एक इंट्रोडक्शन जिसे हम कहते हैं, आप गूगल करेंगे तो आपको मिल जाएगा, वो बनाइए और कास्टिंग डायरेक्टर को भेज दीजिए। बस जब उनको ज़रूरत होगी वो आपको बुला लेंगे, और ऐसा कई बार होता है।
जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ तो दंगल में जो लड़की थी जो फिर बाद में सीक्रेट सुपरस्टार में भी आई, जो छोटी बच्ची थी, ज़ायरा I think Zaira Wasim उनका नाम है। तो उन्हें कश्मीर से बुलाया गया था, कई लोगों ने दिल्ली से बुलाया गया था। कहने का मेरा मतलब यह है कि अगर आप में कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत अलग है, जो लोग बोलते भी हैं सपोज़ बहुत अच्छा गाना गाते हैं, जैसा मैंने पहले भी कहा, बहुत अच्छा डांस करते हैं, तो रियलिटी शोज़ आपके लिए बहुत सही हैं। उनके लिए आपको सिर्फ अपनी वीडियो बनानी है और जो कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं, जैसे you know जो मैं बात बोल रहा हूँ वो जो नंबर वन कास्टिंग डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा, उन्होंने भी कही है कि आप जो है मेरा ईमेल आईडी है, आप फेसबुक से देख सकते हैं और उस पर मेल कर दीजिए इंट्रोडक्शन। तो जैसे अगर आप अगेन अगर आपको हीरो नहीं बनना है तो, अगर आपको हीरो बनना है तो of course you know heroine बनना है, आपको लीड रोल करना है, आप चाहते हैं कि आप जो है मेन सीरियल में हो, वेब सीरीज़ में हो, तो आपको बॉम्बे आना ही पड़ेगा। आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि आप you know अपनी फ़ोटोज़ खींच सकते हैं, आप कॉमेडी करते हैं तो आप टिकटॉक पे कॉमेडी कीजिए, आप इंस्टाग्राम पे कॉमेडी कीजिए, आप बहुत अच्छा शेर व शायरी पढ़ते हैं, कहते हैं तो आप ऑफ कोर्स उसे you know Instagram पे लिखिए। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोगों तक आप अपना टैलेंट पहुंचाएंगे, उससे आपको एक आंसर मिलेगा कि भाई कितने लोग जो हैं ये अच्छा लग रहा है या नहीं। और फिर ऑफ कोर्स चाहे वो कास्टिंग डायरेक्टर हो या फिर कोई you know अगर आपकी अच्छी आवाज़ है तो म्यूज़िक डायरेक्टर हो, जो भी इंसान को आप अच्छे होंगे तो चीज़ जो है फॉरवर्ड होगी, फॉरवर्ड होगी, शेयर होगी, बढ़ेगी, तो कोई ना कोई आपको ढूंढ लेगा। बट uh, ये जानना बहुत ज़रूरी है, अगेन आपका सक्सेस रेट दो परसेंट है, तो दो परसेंट के लिए आपको दूसरी चीज़ एक रखनी पड़ेगी कि दो साल मैं ट्राई करूँगा। अगर सपोज़ ऐसा लगता है कि गाड़ी कहीं जा रही है, कुछ लोगों ने मुझे कहा है कि काम मिलेगा या हो सकता है या कहीं मैंने काम किया है, मैं देखना चाहता हूँ उसका क्या होता है, तो आगे रुकिए। बट अदरवाइज़ एक पीछे ऑप्शन रखिए, चाहे वो पापा का बिज़नेस हो, चाहे वो आपका बिज़नेस हो, चाहे वो कोई ऑनलाइन बिज़नेस हो, चाहे वो आपकी पढ़ाई हो, आ, कोई भी ऐसी चीज़ हो, जान के रखिए कि आप एक जुआ खेल रहे हैं, एब्सोल्यूट जुआ। अगर अगर श्योर शॉट होता तो मतलब सुपरस्टार्स के बेटे जो हैं वो तो बहुत सक्सेसफुल होते हैं। कई ऐसे एक्टर्स हैं जिन्होंने सलमान खान के साथ एज अ हीरोइन फिल्म फिल्में कर ली हैं, बट अभी उनके पास फिल्में नहीं हैं। मेरा कहने का मतलब सिंपल है, कोई गारंटी नहीं है एक्टिंग लाइन में कि जो है आपको आज काम मिलेगा, कल काम मिलेगा, अगले महीने काम मिलेगा, अगले साल काम मिलेगा। हो सकता है जो काम आप आज कर रहे हैं वो आपका लास्ट हो। उसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि ऐसा क्या है जो मैं अगर एक्टिंग नहीं सक्सेसफुल हुई तो मैं करूं, एक चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप you know main role नहीं करना चाहते हैं, आप सिर्फ you know कोई विलन या फिर कोई कैरेक्टर रोल्स जिसे हम कहते हैं वो करना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ अपना इंट्रो बनाना है और you know Mukesh Chhabra के फेसबुक पेज पे जाइए, एम सी सी कोई जीमेल का उनका ईमेल है, उनके उनके जैसे दो चार और भी हैं, you know Parag Mehta हैं और भी शानू शर्मा हैं, तो आप उन्हें सिर्फ ईमेल कर सकते हैं अपना इंट्रोडक्शन, जिसमें उनको समझ में आ जाएगा कि आप कैसे हैं। अगर ऐसा कोई रोल उनके पास आया तो आपको ज़रूर बुलाएंगे। हो सकता है आप राजस्थानी हो, उनको राजस्थानी चाहिए हो, हो सकता है आप पहाड़ी हो, उनको पहाड़ी चाहिए हो, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अदरवाइज़ अगर आपको एक जो सिंपल क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा था कि एक्टर बनना है तो क्या करें, तो आपको आके यहाँ अपनी दुकान लगानी पड़ेगी। दुकान का मतलब है कि आप खुद जब यहाँ पे प्रेजेंट होंगे, जब लोगों से आप मिल पाएंगे, जब आप ऑडिशन कर पाएंगे, तभी आप जो है एक्टर्स एक्टर बन सकते हैं। और उसमें भी आपका दो परसेंट चांस है। तो नाइन्टी एट परसेंट जब आप फेल हो जाएँ तो आपके पास एक ऑप्शन होना चाहिए, वरना आप you know depressed हो जाएंगे कि अब मैं मैंने लाइफ में क्या कर लिया। और आ, और आपका कोई भी टैलेंट है तो आप उसे सोशल मीडिया पर डालिए। हो सकता है आप आ, आप कहते हैं कि मैं कहानी बहुत अच्छी सुनाता हूँ, नरेटर बहुत अच्छा हूँ, तो you know her city में जो है अब तो रेडियो है, आप वहाँ ट्राई कर सकते हैं, आप अपने आप को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप रिकॉर्ड करके आ, कई सारी कंपनीज़ हैं आप you know जिन्हें भेज सकते हैं आप। स्टोरी टेल है, आ, आ, कई सारी ऑनलाइन लिसनिंग प्लेटफॉर्म्स भी हैं, स्टिचर, आप पॉडकास्ट बना सकते हैं। आप जो भी आपका टैलेंट है आप उसे किसी भी तरीके से ऑनलाइन डालिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाए, चाहे वो शायरी हो, चाहे वो you know आपकी स्टोरी हो, चाहे वो आपका गाना हो, डांस करना हो। और अगर वो अच्छा होगा तो डेफिनेटली लोग उसे फॉरवर्ड करेंगे, और जब फॉरवर्ड करेंगे तो तो फिर तो आपको आराम से बुला लेंगे। तो फिर रियलिटी शोज़ आपको बुलाएंगे कि भाई आप आइए, हम हमने आपकी वो क्लिप देखी जो वायरल हुई, एंड डेफिनेटली हम चाहते हैं कि और और बड़े प्लेटफॉर्म पे आप आए। तो this was ये बिगिनर्स के लिए वीडियो था। uh, मैं uh, एक और वीडियो बनाऊंगा बाद में कि अगर आप ऑलरेडी आ गए तो आप क्या कर सकते हैं या ऑनलाइन आप क्या कर सकते हैं। बट एक्टर बनने के लिए ये है कि ये रिस्क है, लॉटरी है, और uh, यही सच्चाई मुझे आपको बतानी थी, क्योंकि कई लोग जो है वो आपको हो सकता है you know उन्हें एक्टिंग कोर्स बेचना हो या उन्हें uh, आपको ये कन्विंस करना हो कि आ जाओ uh, हमारा you know कई छोटे शहरों में मैं देखता हूँ ये होता है जिसमें you know beauty contest type होता है कि आप आ जाइए, यहाँ के विनर जो हैं वो बॉलीवुड में जा सकते हैं, बॉलीवुड में जा सकते हैं। तो उन सब की कोई गारंटी नहीं है। इसलिए ये रियलिटी मुझे बताने के लिए आपको ये वीडियो बता बनानी थी। एंड प्लीज़ इसे शेयर करिए। uh, कोई भी जो आपका फ्रेंड या कोई भी सोचता है कि एक्चुअली में रियलिटी क्या है अगर आपको एक्टर बनना है। Thank you.